National current affairs का एक वीडियो आ चुका था, सेकेंड वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे। किसान ड्रोन यात्रा तक हम डिस्कस कर चुके हैं। ये edu teria से हम लोग करा रहे हैं। edu teria ऑलरेडी हम लोग जनवरी 2021 से करा रहे हैं। तो ये जो नई वाली मैगजीन आई है जिसमें मार्च 2021 से लेके अप्रैल 2022 तक का न्यूज़ है, तो इसमें ऑलरेडी क्योंकि हम दिसंबर 2021 तक का डिस्कस कर ही चुके हैं, तो इस मैगजीन से सिर्फ हम जनवरी, फरवरी, मार्च 2022 डिस्कस कर रहे हैं। तो National current affairs हम सबसे पहले डिस्कस करें। एक वीडियो ऑलरेडी आ चुका है जिसमें हम ड्रोन किसान यात्रा तक डिस्कस किए, उसके आगे डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ जो कल्चर है और हमारे जो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है ए एस आई, इन दोनों ने ऑर्गेनाइज किया है कॉन्फ्रेंस। कॉन्फ्रेंस का नाम क्या है? देवायतनम, देवायतनम भारतीय मंदिर आर्किटेक्चर। कहाँ पे किया है ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। हम्पी पे हुआ है, कर्नाटका। इसका एम क्या है कि इंडिया के कल्चरल हेरिटेज को प्रमोट करना और प्रिजर्व करना। क्लियर। कहाँ पे हुआ है? देवायतनम भारतीय मंदिर आर्किटेक्चर हम्पी पे हुआ है, ये बात याद रखना। किन्होंने करवाया है? यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। उसके अलावा दिल्ली कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि इंडिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क बनाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क बनाएंगे जहाँ पे ई वेस्ट को रिसाइकल किया जाएगा। ठीक है ना, ई वेस्ट को रिसाइकल किया जाएगा। तो यहाँ पे एक्चुअली ये होगा डब्ल्यू ए एस टी ई, आपको न्यूज़ से नहीं लग रहा है ये होना चाहिए। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि forty fifth international Kolkata book fair organise हो रहा है, अट्ठाईस फरवरी को लॉन्च हो रहा है। याद क्या रखना है? याद बस रखना है कि फोकस कंट्री है बांग्लादेश। ठीक है। उसके अलावा waste to wealth creation programme, यहाँ पे भी waste W A S T E वाला होता है, वेस्ट, ये दिशा वाला वेस्ट नहीं, वेस्ट जो होता है ना, जो बेकार चीज़, वेस्ट से वेल्थ बनाना है। ठीक है, ये किसका प्रोग्राम है? सिडबी का, हमें पता है, small industry development bank of India. Obviously क्या करना है कि जो भी चीज़ अभी तक वेस्ट है, जैसे सुंदरबन के फिशेस स्केल, जो फिश का स्केल्स होता है ना वो वेस्ट है, उससे ज्वेलरी आप बनाओ, सो पीसेस बनाओ, ये सब कहाँ पे करवाना है? सुंदरबन के सुंदरबन जो कि वेस्ट बंगाल में है, वहाँ की वुमेन से। समझ में आया ना, सुंदरबन की वुमेन से ये सब करवाना है। ठीक है ना। और किन्होंने लॉन्च किया है? सिडबी ने।
नेक्स्ट है, देखो एक चीज़ तो हमें पता है कि बहुत सारे प्रोटेक्टेड साइट होते हैं, like national park, wildlife sanctuary, biodiversity, biosphere area. लेकिन इसके अलावे भी कुछ एरिया ऐसे होते होंगे जिनको, जिनका कंजर्वेशन इम्पॉर्टेंट है। इसीलिए ऐसा एक एरिया है अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क, ये गुरुग्राम में है। उसको क्या डेजिग्नेटेड मिला है? इंडिया का पहला other effective area based conservation measure. कि मतलब यहाँ पे क्या किया जाएगा, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई wild life sanctuary, national park नहीं है, तो इसका कंजर्वेशन कैसे किया जाएगा, इसके लिए एक और स्टेटस दिया गया है, जो कि स्टेटस देता कौन है, आई यू सी एन देता है, ठीक है। आई यू सी एन मतलब ऐसे एरिया का भी कंजर्वेशन जरूरी है, लेकिन ये किसी प्रोटेक्टेड साइट के अंदर आता नहीं है अभी तक, ठीक है ना। मे बी ये आगे किसी और प्रोटेक्टेड साइट का पार्ट बन जाए, ये हो सकता है, ठीक है ना। नाम याद रखना अरावली। सिंपल आपसे पूछा जा सकता है जो पहला साइट है ओ ई सी एम, यानी इसका फुल फॉर्म है other effective area based conservation measure. पहला साइट कौन सा इंडिया का जिसको इसके अंदर डाला गया है? पहला साइट है अरावली का बायोडाइवर्सिटी पार्क। कहाँ पे है? गुरुग्राम में है, हरियाणा। देखो आपको इससे ये भी पता चलना चाहिए कि अंडरलाइन क्या क्या करना है, कि क्या ये पूरा आपको अंडरलाइन, बहुत मैंने देखा मैगजीन में पूरा अंडरलाइन कर लेते हैं, लेकिन नहीं करना है। सिंपल यहाँ पे देखना है, यहाँ पे इंटेंसिव मिशन इंद्रधनुष आपको पता है वैक्सीनेशन के लिए है, इंटेंसिव मिशन इंद्रधनुष। तो अभी कौन सा है चालू है? इंद्रधनुष 4.0। ये याद नहीं रखना है, इससे कुछ भी पूछेगा नहीं। सिंपल आपसे ये पूछा होना चाहिए और ये आपको पता होना चाहिए ऑलरेडी कि इंद्रधनुष जो मिशन है ना, ये स्पेशली किसको कवर करता है? वुमेन और चिल्ड्रन को, ठीक है ना। उसके अलावा एक दुनिया का लार्जेस्ट कैफ़े बना है जिसका नाम है इग्लू कैफ़े। कहाँ पे ओपन हुआ ये पूछा जा सकता है, कहाँ पे ओपन हुआ है? गुलमर्ग, जम्मू एंड कश्मीर। ये याद रखना है कि पहला वर्ल्ड का लार्जेस्ट कैफ़े कौन सा है? इग्लू कैफ़े। और उसके बाद ओपन क्या हुआ है? गुलमर्ग, जम्मू एंड कश्मीर में। मेन लोकेशन इंपॉर्टेंट है, ये आइस से बना है ये भी इंपॉर्टेंट नहीं, इसको स्नो ग्लू बोलते हैं, इस ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बस ये है, ये और ये। उसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर पहला यूनियन टेरिटरी बना है जहां जो सिंगल विंडो क्लियरेंस में ज्वाइन कर लिया है। इसका मतलब क्या है, जो भी इंडस्ट्रियल सर्विस, जैसे जम्मू एंड कश्मीर में किसी को इंडस्ट्री ओपन करना है तो अब बार बार अलग अलग डिपार्टमेंट के पास नहीं जाएगा, एक विंडो पे ही सारा काम हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट, डार्केथॉन, डार्केथॉन 2022, ये इसको ऑर्गेनाइज किसने किया? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने न्यू दिल्ली में, ताकि ड्रग ट्रैफिकिंग के खिलाफ सॉल्यूशन प्राप्त कर सके। डार्केथॉन, ये आपको लगता है ना डार्केथॉन, डार्क वर्ल्ड, थोड़ा डार्क वर्ल्ड ड्रग ट्रैफिकिंग वाला वर्ल्ड डार्क होता है। और यहाँ पे याद रखना, बिहार गवर्नमेंट ने एक दिन को, कौन से दिन को, 15 फरवरी को मार्टियर्स डे यानी शहीद दिवस घोषित किया। भाई इस दिन क्या हुआ था? मुंगेर में, मुंगेर ने में 1932 को चौबीस थर्टी फोर फ्रीडम फाइटर को मार दिया गया था। ध्यान देना, मुंगेर में 1932 को, 1932 को 34 फ्रीडम फाइटर को मार दिया गया था इसी दिन, इसलिए इस दिन शहीद दिवस मनाया जाता है। और ये क्वेश्चन नेक्स्ट वाला बहुत आसानी से सिंपल पूछेगा कि इंडिया का पहला level three mobile bio safety laboratory open हुआ है। आपसे पूछेगा कहाँ पे ओपन हुआ है, नासिक में, बता देना, ठीक है ना। और वही है कि एम क्या है कि चेक करना नई इमर्जिंग वायरल डिजीज का। नेशनल साइंस फेस्टिवल, इसको ज्वाइंटली कौन ऑर्गेनाइज करा है? National Institute of Technology and National Institute of Nutrition in Hyderabad. मतलब जो एन आई टी हैदराबाद है और N I N U, N I N N National Institute of Nutrition Hyderabad, मतलब हैदराबाद की जो एन आई टी होती है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हमें पता है, और National Institute of Nutrition. Next है प्रोजेक्ट आरोहन। सिंपल आपसे पूछा है किस गवर्नमेंट की, आसाम गवर्नमेंट की, किसके साथ, टाटा ग्रुप के साथ, क्यों, स्टूडेंट्स के स्किल को इम्प्रूव करना, बस हो गया। Project Arohan Assam government Tata group के साथ मिलके चार ईयर का प्रोग्राम है। यूज एग्जाम में नहीं आता कितने साल का है, इम्प्रूव करना है स्किल्स का। उसके अलावा नेक्स्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसका अभी समिट हुआ है डावोस में, और National Institute of Urban Affairs, इन दोनों ने लॉन्च किया है sustainable cities India programme. Sustainable cities India programme, इसमें क्या किया जाएगा, सिटीज़ को थोड़ा सस्टेनेबल बनाया जाए कि सिटी जो शहर होते हैं इस तरह से फंक्शन करें कि वो ऐसा ना हो फ्यूचर जनरेशन के लिए वो सिटी रहने लायक ही नहीं हो। तो सिटी को डीकार्बोनाइज करना, कार्बन न्यूट्रल करना, ये सब करने का विचार है। कौन कौन, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और National Institute of Urban Affairs. पहला सोलर पावर प्लांट बना है इंडियन रेलवे का, कहाँ पे लॉन्च किया है, मध्य प्रदेश ने। कैपेसिटी है 1.7 मेगावाट। उसके अलावा पहली बार इंडिया में ओशंस 2022 कॉन्फ्रेंस हुआ है। ओशंस 2022 कॉन्फ्रेंस होता है, इसको ऑर्गेनाइज कौन किया है, आईआईटी मद्रास और National Institute of Ocean Technology ने। IIT Madras, National Institute of Ocean Technology ने। सिंपल आपको आईआईटी वाला याद होना चाहिए। उसके अलावा सिंपल है, ओशंस 22 कॉन्फ्रेंस होगा तो क्या बात करेंगे, ओशंस के पॉल्यूशन के बारे में, कि ओशंस पे सब कुछ, ओशंस के क्या प्रॉब्लम होता है उसको टैकल कैसे करें, क्लाइमेट चेंज, वेदर अनसर्टेनिटी, सब कुछ। लेकिन थीम प्लीज़ याद रखना, थीम है inspire innovative sustain, inspire innovative sustain.
उसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने क्या किया है, जो अभी एक प्रोग्राम चला था राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, इसको एक्सटेंड किया है 2026 तक। पहले 2013 में लॉन्च किया गया था और इसका ऑब्जेक्टिव है कि भाई हम फंड करेंगे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, ठीक है। एक टनल जिसका नाम है टी फोर्टी नाइन टनल। देखो आप एक और टनल के बारे में सुने हुए कि सबसे लंबा है, लेकिन वो लंबा है किस बेसिस पे, आपने अटल टनल के बारे में सुना होगा कि वो सबसे लंबा है, तो वो लंबा किस बेसिस क्योंकि वो, वो उस हाइट पे सबसे लंबा है, दस हज़ार फीट के आसपास वो है, उस हाइट पे बहुत लंबा है। लेकिन ये जो टनल है इसको इंडियन रेलवे ने कंस्ट्रक्ट किया है, ये लॉन्गेस्ट टनल होगा, ठीक है ना, वैसे लॉन्गेस्ट टनल, क्योंकि उसका लंबाई अगर देखोगे तो दस, दस किलोमीटर के आसपास है। क्या नाम है इसका, Udhampur Srinagar Baramulla rail link project है। ये लॉन्गेस्ट टनल है, लेंथ इसका इतना है बारह किलोमीटर, बस तेरह किलोमीटर के आसपास पे। लेंथ प्लीज़ याद नहीं रखना। टी फोर्टी नाइन टनल कहाँ पे है, उधमपुर से श्रीनगर से बारामूला को रेवल रिवर के रेवल के थ्रू लिंक करता है। उसके अलावा minister of state of for culture and parliamentary affairs जो मिनिस्टर है अर्जुन राम मेघवाल जी, इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है largest in student career counselling. Simple याद रखना, काउंसलिंग 2022 कहाँ पे, अ, कहाँ पे अरेंज किया गया था, बीकानेर में, ठीक है ना। बहुत सारे लोग आएंगे, ट्रेनिंग होगा, बहुत कुछ होगा। दिल्ली पुलिस ने क्या किया है कि एक लॉन्च किया है स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस, ठीक है ना, arms smart cards arms licence. इसके अंदर स्मार्ट कार्ड अपने आप पास रखना होगा और सिंपल समझो ना कि अगर आर्म्स लाइसेंस आपका रख, आर्म्स रखे हो तो उसका लाइसेंस रखना हो तो लाइसेंस के लिए मोटी किताब नहीं रखनी है, बस आपके पास एक स्मार्ट कार्ड होना चाहिए, हो गया। उसके अलावा शस्त्र ऐप भी है। किसने लॉन्च किया, बस ये याद रखें, दिल्ली पुलिस ने। दुनिया का लार्जेस्ट वेल ये कहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया है, चंबल के रिवर फ्रंट पे, चंबल के रिवर फ्रंट पे। और इसका वेट कितना है, बेरासी हज़ार किलो ग्राम। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने आईटी एक्ट के 69 ए सेक्शन के थ्रू किसी चाइनीज ऐप, चाइनीज ऐप को बैन किया था। प्लीज़ आप सिंपल ये एक्ट याद रखिए। सिंपल पूछेगा भाई किस एक्ट के थ्रू, हमें पता है कि चाइनीज़ के एक्ट ऐप को बैन करे, तो आपसे पूछेगा भाई किस एक्ट के थ्रू चाइना के ऐप को बैन करा, तो आपसे पूछेगा IT act of 69 A section of IT act, या बोलेगा किसी और एक्ट के थ्रू, मतलब आपके पास चार पांच ऑप्शन दोगे देंगे। उसके अलावा फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने रिलीज किया है पहला कलर मेमोरी कॉइन। ध्यान देना, कलर मेमोरी कॉइन सबसे पहले लॉन्च किया गया। किन पे लॉन्च किया गया है? पंचतंत्र पे। पंचतंत्र किन के द्वारा लिखा गया? विष्णु शर्मा जी के द्वारा। सिंपल आपसे पूछा जाएगा कि पहला, क्योंकि मेमोरी कॉइन पे कॉइन पे पूछा जाता है कि एक बार पूछा था कि हंड्रेड का कॉइन किन के लिए बोल किया गया था, तो इस तरह पूछा गया जाएगा कि पहला जो कलर मेमोरी कॉइन है वो किन पे, किस पे बना था, तो पंचतंत्र पे। पंचतंत्र को किसने रिलीज किया, किसने कंपोज किया था? विष्णु शर्मा ने। चलिए एक चीज़ पहले मैं आपको बता दूँ, आपको ड्रेजिंग पता होता है। ड्रेजिंग में एक टेक्निक होता है, जब वाटर बॉडी से, वाटर कोई बॉडी होता है उससे बहुत सारे डेब्रिस होता है नहीं निकालते हो ताकि वाटर को साफ करना है, तो डेब्रिस निकालना है, तो डेब्रिस निकालने के बहुत सारे तकनीक हो गए, उन सबको सजाना, मतलब उन सबको बहुत सारे हिस्टोरिकल मॉडल जो डेब्रिस निकालने के हैं उन सबको सजाना कहाँ पे, और तो सजाना बताना कि ऐसे ऐसे अलग अलग टेक्निक है, उसको एक म्यूजियम के थ्रू दिखाया गया जिसका नाम है निकर्सन सदन ड्रेजिंग म्यूजियम। कहाँ पे? विशाखापट्टनम में। मिनिस्ट्री का याद रखना, ministry of port shipping and water, तो नहीं याद छोड़ भी सकते हो, सिंपल याद रखना। निकर्सन सदन कहाँ पे हुआ था? ड्रेजिंग, क्योंकि ड्रेजिंग वर्ड से आप समझ जाओगे कि ये टेक्निक क्या है। म्यूजियम याद रखना विशाखापट्टनम में। Vedanta limited oil and gas producer company है। वेदांता लिमिटेड वेदांता के, के तौर पे है, उसका नाम है, उस कंपनी का नाम है केयर्न। उसने डिस्कवर किया है ऑयल रिजर्व कहाँ पे? राजस्थान के बरमार में। बरमार में रिजर्व मतलब कि ऑयल रिजर्व को पाया है, जिसका उन्होंने नाम रखा है दुर्गा, ठीक है ना, ऑयल रिजर्व का नाम रखा है दुर्गा। उसके अलावा वेदांता एक कंपनी, क्योंकि वेदांता के अंदर बहुत सारी छोटी, बहुत सारी कंपनी है, छोटी नहीं बोल सकते। वेदांता ने टाई अप किया है फॉक्सकॉन के साथ, फॉक्सकॉन बोलते हैं, और ये ताइवान की कंपनी है जो लार्जेस्ट इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर है ताइवान की कंपनी, और सेमीकंडक्टर बनाती है। तो इसलिए हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग होगा इलेक्ट्रॉनिक्स का, सेमीकंडक्टर का, इसलिए वेदांता ने फॉक्सकॉन के साथ आ, क्या किया है, टाई अप किया है। इंस्टाग्राम ने लॉन्च किया है टेक अ ब्रेक फीचर, ताकि मतलब ये मतलब थोड़ा अजीब नहीं है कि खुद एडिक्शन लगाते हैं लोगों को और खुद बोलते हैं कि अगर आप इससे कैसे बाहर आओ, उसके लिए भी आप सोशल मीडिया देखो, मतलब ठीक है। देखो इंस्टाग्राम ने लॉन्च किया, ये बात याद रखें, take a break. Chhattisgarh government एक, देखो ऑलरेडी आपको पता है ना कि हमारे पास एक स्कीम है जिसमें आपके पास थोड़ा ज़मीन है तो आपको छः हज़ार पर साल मिलता है दो हज़ार के इंस्टॉलमेंट में। लेकिन अगर कोई लैंडलेस लेबर है तो उसको कैसे मिलेगा? वो ऐसा स्कीम लाया छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। क्या नाम है उस स्कीम का? राजीव गांधी ग्रामीण लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबरर न्याय योजना।
कि भाई इनको ज़मीन नहीं है तो तो मिले, ठीक है ना, इनको भी छः हज़ार मिलेगा और टू इंस्टॉलमेंट में इनको। ये भी याद नहीं रखना है, बस आपको छः है सिंपल याद रखना है। राजीव गांधी ग्रामीण लैंडलेस एग्रीकल्चर लेवल योजना किस स्टेट का है? छत्तीसगढ़। उसके बाद है विज्ञान सर्वत्र पूज्यते, विज्ञान सर्वत्र पूज्यते, ये, ये प्रोग्राम को अरेंज किया है ministry of science and technology in Madhya Pradesh, ठीक है ना, मध्य प्रदेश। और इसको इनाग्रेट कौन की, किन्होंने किया है? हमारे प्रेसिडेंट साहब रामनाथ कोविंद जी। एम क्या है? साइंस को प्रमोट करना। मणिपुर के साथ पहली बार गुड्स ट्रेन को ऐड किया। देखो पहले पैसेंजर ट्रेन थी, गुड्स ट्रेन को पहली बार ऐड किया गया है। और एक किस स्टेशन तक पहुंचेगी? रानी गैतुंदी स्टे-, गैतेंदु स्टेशन तक, ठीक है। उसके अलावा इंडियन आर्मी ने और ऑर्गेनाइज किया है पहला हैकाथॉन सैन्य रण क्षेत्रम, ठीक है ना, रण क्षेत्रम हैकाथॉन से, सैन्य रण क्षेत्रम, ठीक है ना। ये बात याद रखें। सिर्फ कहाँ पे हुआ था? महो हिमाचल प्रदेश में हुआ था, ठीक है ना। ट्रेनिंग वगैरह से रिलेटेड हो गया कुछ, ये वो याद नहीं रखना। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एपी सेवा पोर्टल थी। एपी से आंध्र प्रदेश पूछा पता चल जाएगा। मतलब लोगों को जो सिविक सर्विसेज प्राप्त होती है ना, उसको कैसे बेटर बनाया जाए, तो आंध्र प्रदेश इसमें काम कर रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने साइन किया एक एग्रीमेंट विथ एसबीआई, एसबीआई के साथ एग्रीमेंट किया है ताकि आत्मनिर्भर भारत डिजाइन सेंटर बनाया जा सके, ताकि हमारे हिस्टोरिकल हेरिटेज और जीआई टैग ये सबको प्रमोशन मिले, ठीक है ना। सिंपल याद रखना किसके साथ बनाया है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने एसबीआई के साथ बनाया है। हरियाणा कैबिनेट ने अभी अप्रूव किया है एंटी कन्वर्जन बिल, ये बात याद रखिएगा। गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने कंस्टिट्यूट किया एक marine elite force, marine elite force ताकि बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व किया जा सके in Gulf of Mannar and Gulf of Palk, ठीक है। चलिए, कंट्री का पहला अल्कोहल वाइन म्यूजियम गोवा में बन रहा है, बस याद रखना। और एक बहुत सारा पुराना लगभग पाँच साल ओल्ड अल्कोहल था फेनी, जो सबको अट्रैक्ट कर रहा था। Prime minister museum has constructed at Teen Murti Bhavan. Prime minister museum में ही बना है, आपको पता है ना, एक वीडियो रिलीज किए थे पीएम मोदी साहब जब वो गए थे, देखे थे, ठीक है ना। तीन मूर्ति भवन न्यू दिल्ली में है। फिनटेक ओपन समिट किसको, कौन, किन्होंने ऑर्गेनाइज किया? नीति आयोग ने ऑर्गेनाइज किया फिनटेक, ये बात याद रखिए। और इनाग्रेट किन्होंने किया था? अश्विनी वैष्णव जी, जो हमारे यूनियन मिनिस्टर है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे। और फिनटेक कंपनी को प्रमोट करना। पर्वत भी ये बहुत है, क्योंकि भारत माला, सागर माला हमने देख लिया था, अब पर्वतमाला, भाई पर्वतमाला पे कैसे स्ट्रक्चर, माला जब भी वर्ड है ना, ये माला वर्ड हमेशा ट्रांसपोर्टेशन कनेक्टिविटी से रिलेटेड है, ठीक है ना। सागर माला, सागर में कनेक्टिविटी, भारत माला रोड कनेक्टिविटी की बात करते हैं, सेम पर्वत में कनेक्टिविटी यहाँ ब-, बोलते हैं कि रोप वे को फोकस किया जाए, रोप वे, क्योंकि थोड़ा कंस्ट्रक्शन या बहुत टफ होता है सड़क बनाना, अ, पहाड़ों पे, इसलिए रोप वे पे ही बहुत दुखद घटना हुई थी हमें, हम लोग को कुछ दिन पहले पता है। सेंटर ने अप्रूव किया है कि तीन प्लेस जो मध्य प्रदेश का उसको रिनेम किया जाएगा। होशंगाबाद को नर्मदापुरम बोला जाएगा, बबई को मखान नगर, शिवपुरी को Kundeshwar Dham. India press freedom report, India का जो प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट आया है, इसको, इसमें क्या किया जाएगा, स्टेट को अरेंज किया जा रहा है, स्टेट को, ठीक है ना, जो भारत के जितने भी स्टेट है उसको रैंकिंग वन टू थ्री ऐसे दिया जाएगा। निकालती कौन है, टारगेटेड निकालती है वो याद नहीं रखना है, बस याद रखना जम्मू एंड कश्मीर को टॉप मिला है, ठीक है ना। मीडिया पोस्ट को टारगेट करता है, ये बात याद रखना। वाटर टैक्सी सर्विस पहली बार कहाँ पे हुआ, साउथ मुंबई, मुंबई में, सिंपल मुंबई यार, सिंपल मुंबई। पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क स्टेट का हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया है। The state's first biodiversity park has been open in Mandi district of Himachal Pradesh. मतलब स्टेट हिमाचल प्रदेश का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ पे, मंडी में, ये नहीं पूछेगा। Orissa announce opening a gene bank. हाँ, उड़ीसा क्या बना रहा है, जीन बैंक बना रहा है फॉर मैनग्रोव स्पेसीज। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैनग्रोव स्पेसीज, ठीक है। द कंट्री का सेकेंड हाईएस्ट ट्राई कलर होस्ट किया जा रहा है। पहला तो आपको पता है सबसे हाईएस्ट किया जा गया था लद्दाख में, ये सेकेंड हाईएस्ट है तवांग डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश में, तवांग हमें पता है ना। उसके जनवरी का न्यूज डिस्कस करते थे, मार्च का हमने डिस्कस किया, फरवरी का हो गया, जनवरी का। इंडिया का पहला ओपन रॉक म्यूजियम इनाग्रेट किया गया हैदराबाद तेलंगाना में, बस हो गया। इलेक्शन कमीशन ने अभी क्या किया, जो एक्सपेंडिचर जो खर्चा होता है कैंडिडेट के द्वारा लोकसभा में या जनरल असेंबली के इलेक्शन में, उसको बढ़ा दिया है। जो लार्ज स्टेट है वहाँ सत्तर लाख पहले यूज होता था, पचहत्तर पंचानवे कर सकते हो। स्मॉल लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी में पहले चौवन था, पचहत्तर कर सकते हो। लार्ज असेंबली में पहले अट्ठाईस, अब चालीस कर सकते हो, दूसरे में बीस था, अब अट्ठाईस कर सकते हो। हरप्रीत सिंह चंडी, ये ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर है, इंडियन ओरिजिन के, ठीक है। पहले इंडियन ओरिजिन वुमेन बनी है, ध्यान देना, हरप्रीत सिंह चंडी ये वुमेन है, ये ब्रिटिश ऑफिस आर्मी में ऑफिसर है, याद रखिए, इंडियन ओरिजिन की है। ये पहली इंडियन ओरिजिन वुमेन बनी है जो साउथ पोल पे पहुंची है, अंटार्कटिका के बिल्कुल बीच में, साउथ पोल में। और ये कंप्लीट किया है अपना expedition on two year on foot, पैदल। इस इसलिए इनको बोलते हैं पोलर प्रीत, इनको बोलते हैं पोलर प्रीत, ठीक है ना।
मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने अनाउंस किया है केवादिया रेलवे स्टेशन जो गुजरात का, उसको क्या नाम रखते हैं? Ekta Nagar railway station. Obviously Ekta किन के नाम से हमें पता ही चल गया है, unity, statue of unity. Mission Amanat railway protection force ने लॉन्च किया है मिशन अमानत। भाई आपका सामान गुम हो गया है, एक वेबसाइट पे रख दिया जाएगा, ट्रैक करते रहना। Twenty fourth national e governance conference है जो कि हैदराबाद में ऑर्गेनाइज किया गया है। Twenty, twenty fourth national e governance conference. Digital transformation जो करेगा ना उसको अवार्ड मिलेगा इसमें। पीएम मोदी, नरेंद्र मोदी जी ने इनाग्रेट किया है एमएसएमई टेक्नोलॉजी सेंटर, कहाँ पे? पुडुचेरी में, याद रखना। एमएसएमई टेक्नोलॉजी सेंटर कहाँ पे स्टैब्लिश किया है? पुडुचेरी में। और क्या क्या हो रहा है ये सब याद नहीं रखना, ठीक है ना। देखो बीपीएससी का यही है कि वो डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछती है। थोड़ा और है, मतलब कितना बचा हुआ है, लगभग दो तीन पेज और होगा, मतलब दो तीन एक एक लाइन वाला पेज, मतलब एक पेज पूरा बचा, ए वाला एक दो तीन और उसके बाद ये बस बचा हुआ है। चलिए, इंडिया का पहला कोल टू मिथेनॉल, कोल से मिथेनॉल बनाने वाला जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है उसको हैदराबाद में सेटअप किया गया है, ठीक है ना। भेल इसको मैन्युफैक्चर कर रही है। कला कुंभ इसको ऑर्गेनाइज कहाँ पे किया है? नेशनल गैलरी जो कि मॉडर्न आर्ट का है इन न्यू दिल्ली। कला कुंभ समझे, कला कला। उसके बाद यूनियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो 16 जनवरी को क्या क्या सेलिब्रेट करेगी? National startup day. National startup day. Netaji Subhash Chandra ji के बर्थ एनिवर्सरी को पे आपको पता है ना एक होलोग्राम स्टैचू बनाया गया है इंडिया गेट के पास, बाद में उसको वैसा ही स्टैचू बनाया जाएगा, अभी होलोग्राम बनाया गया। एक और चीज़ गवर्नमेंट ने किया, जो अमर जवान ज्योति था उसको मर्ज कर दिया नेशनल वॉर मेमोरियल के साथ। अमर जवान ज्योति बिल्ड किया गया था 1972 के मेमोरी में, उन सोल्जर के मेमोरी में जिन्होंने इंडो पाक वॉर में लड़ाई अपना शहादत दिया था, शहीद हुए थे। क्या अमर जवान ज्योति को मर्ज किया है नेशनल वॉर मेमोरियल में। नेशनल वॉर मेमोरियल का बिल्ड किया गया था ट्वेंटी नाइनटीन में। उसमें वो सारे सोल्जर के जो शहीद हुए थे उन्नीस सौ सैंतालीस से 2020 के बीच, उनका रिकॉर्ड है। हिमाचल प्रदेश पहला स्मोक फ्री स्टेट बन गया है, स्मोक फ्री स्टेट याद रखना। और इन्होंने ये सब हासिल कैसे किया? उज्ज्वला योजना के तहत hundred percent L P G enable state बन गया है, ठीक है ना। सबके घर में एलपीजी पे खाना बनती है।
सेंट्रल गवर्नमेंट, आपको पता है ना, जो सुभाष चंद्र बोस जी की बर्थ एनिवर्सरी है तेईस जनवरी, उसको पराक्रम दिवस मना दिया गया, पराक्रम दिवस, ये बात याद रखना है। और 125वां जो बर्थ एनिवर्सरी है सुभाष चंद्र बोस जी को, ये सेलिब्रेट किया गया। वेस्ट बंगाल इसी दिन को देश नायक दिवस मनाता है, देश नायक दिवस, ठीक है ना। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पराक्रम दिवस, देश नायक दिवस मनाते हैं West Bengal government. Republic Day के ओकेजन पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने remove the tune abide with me from the beating retreat ceremony. और जो एक पहले एक ओकेजन पे एक, एक ट्यून चलता था ना, अबाइड विथ मी, थोड़ा इंग्लिश वाला था, इसको हटा दिया है। आपको पता है ना, बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी जब लास्ट दिन होता है, जो पूरा समारोह नहीं होता है छब्बीस जनवरी या पंद्रह अगस्त के, उस समारोह के लास्ट दिन में बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होता है, उसमें उन्होंने एक नया ट्यून डाल दिया, ए मेरे वतन के लोगों, ठीक है ना। इनको किन्होंने लिखा था? प्रदीप जी ने लिखा था, पोएट प्रदीप जी ने, during the Indo China war. और पहली बार इनको गाया था लता मंगेशकर जी ने 1963 में, ए मेरे वतन के लोग, याद रखना आप लोग। इंडिया का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी जिसको लॉन्च कहाँ पे किया? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में, ये बात याद रखना, para badminton academy. Ministry of electronics and IT ने अप्रूव किया है कि वो इंडिया का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर बनाएंगे, ग्राफीन, ये टाटा स्टील लिमिटेड के साथ कोलैबोरेट करके। इंडिया का largest electric vehicle charging station कहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है? गुरुग्राम में, याद रखिएगा। एक, एक मुंबई में किया गया था और स्मार्ट वाला था, याद रखिएगा। इंडिया ने डिसाइड किया है कि 150 विलेज जो कि 12 स्टेट के, उसको उत्तम ग्राम बनाएंगे। किसके कोलाबोरेशन में? इजराइल के कोलाबोरेशन में। और गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा और हिमाचल प्रदेश ने साइन किया agreement for construction of Adi Badri dam, कहाँ पे? यमुना नगर में, आदि बद्री डैम। इसमें सरस्वती रिवर को रिनोवेट करने की बात की गई है। सोम्ब रिवर जो हिमाचल प्रदेश का है ना, उससे रिवर पानी लिया जाएगा और उसको यमुना तक पहुंचाया जाएगा, एक डैम बना के, आदि बद्री डैम। किस किस ने एग्रीमेंट किया है? हरियाणा और हिमाचल प्रदेश ने। प्राजक्ता कोली आपको पता ही होगा, यूट्यूबर है वो, चैनल का नाम मुझे याद नहीं उनका। और उन्होंने क्या किया है, उनको United Nation Development Programme young climate champion का अवार्ड मिला है, ये बात याद रखिए, क्योंकि वो बात करती रहती है वुमेन्स राइट, एजुकेशन, ये सब। डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स की बात करते हैं, ये बीस डिस्ट्रिक्ट के लिए ओपन हुआ है।
अब Jammu Kashmir for the first time India, ये बात याद रखिए। पहला प्लेस आया है जम्मू का, सेकंड प्लेस आया डोडा का, ठीक है ना। मतलब जम्मू कश्मीर का ही ये रिपोर्ट है, ये भी बात याद रखिए। 15 जनवरी 2022 को आर्मी डे के दिन largest, uh, national flag made of khadi इसको डिस्प्ले किया गया जैसलमेर में। ये लार्जेस्ट है जो खादी का बना हुआ है, याद रखिएगा। केरला ने रिलीज, रिलीज किया है पहला state level bird atlas. State level bird atlas किन्होंने रिलीज किया? केरला ने। उसके अलावा minister of state for culture है मीनाक्षी लेखी जी, उन्होंने लॉन्च किया है north east on wheels campaign, ठीक है ना, ताकि नॉर्थ ईस्ट के कल्चर को प्रमोट किया जाएगा। नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स कैसे होंगे? बहुत सारा बाइकर्स है, लगभग 75 बाइकर, ये पूरे नॉर्थ ईस्ट में घूमेंगी, वहाँ के कल्चर को प्रमोट करेगी, ये सब काम। हरियाणा गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि कंट्री का पहला हेली हब बनाया जाएगा गुरुग्राम में। पहला हेली हब बनाया जाएगा गुरुग्राम में, सारे फैसिलिटी होगी हेलीकॉप्टर वगैरह से related. After the launch of battery operated boats in Kochi, इसलिए इसको हाइड्रो मेट्रो प्रोजेक्ट बोलते हैं। मतलब सिंपल समझो ना, केरला में जो मेट्रो है, देखो ये उस तरह का एकदम ये मतलब मत सोचना कि जो नॉर्मल मेट्रो चलती है वो वाटर पे चलती नहीं, ये थोड़ा उसे छोटा लेवल पे बैटरी ऑपरेटेड बोट है। मतलब बोट है जो बैटरी के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। कहाँ पे? कोची में। पहला सिटी बना है जिसको हाइड्रो मेट्रो प्रोजेक्ट के, अ, मतलब पहला सिटी बना है जहाँ पे हाइड्रो मेट्रो प्रोजेक्ट है। नाम क्या रखा उस मेट्रो का? Muziris. Former <coughs> sorry prime minister Narendra Modi ji ने अनाउंस किया कि वो सेलिब्रेट करेंगे 26 दिसंबर को एज वीर बाल दिवस। क्यों? किन किन को होमेज देने के लिए? गुरु गोविंद सिंह जी के चारों सनों के को होमेज देने के लिए। खादी एंड विलेज इंडस्ट्री जो है वो एक मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन बनाएंगे। वैन मतलब वैन चलती रहती है, आपको हनी को प्रोसेस करना, उसको टेस्ट करना, ये सब काम होगा। ये गाजियाबाद में लॉन्च किया गया है। जम्मू एंड कश्मीर का एक, एक विलेज है जिसका नाम है जेरी हैमलेट, इसको डिक्लेयर किया गया पहला मिल्क विलेज, ठीक है ना। आईसीएमआर जो Indian council of medical research है, उन्होंने अप्रूव किया है एक किट जो क्या काम करेगी, ओमिक्रॉन को, ओमिक्रॉन को डिटेक्ट करेगी, और इस किट का नाम है ओमिश्योर। उसके अलावा केरला हाई कोर्ट ने क्या किया है, इंडिया का पहला पेपरलेस हाई कोर्ट बनाया है। पेपरलेस हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से रिलेटेड एक और नहीं था, अ, गुजरात हाई कोर्ट ने जस्टिस क्लॉक लगाया कि भाई आपको टाइमली एक्सेस मिलेगी जस्टिस का। गंजम डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा का, उसको डिक्लेयर किया गया चाइल्ड फ्री डिस्ट्रिक्ट है, child sorry child marriage free district.
इंडिया का पहला जियो साइंटिफिक पार्क ये जबलपुर के लामता में, लामता इन जबलपुर मध्य प्रदेश में कंस्ट्रक्ट किया गया है। इंडिया का पहला जियो साइंटिफिक पार्क। मना ओरू मना बरी प्रोग्राम है, तेलंगाना गवर्नमेंट का है। मना ओरू मना बरी प्रोग्राम तेलंगाना गवर्नमेंट का है। और इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाएगा ताकि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इम्प्रूव किया जा सके। NEET 3.0 national education alliance for technology है, national education alliance for technology, इसको लॉन्च किया है यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, ठीक है ना, ताकि टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट किया जा सके। ये बात गुजरात हाई कोर्ट वाला तो मैंने बता ही दिया है, जस्टिस क्लोज, ठीक है ना, पेंडिंग केस कितना है, डिस्प्ले सब कुछ किया जाएगा। नहीं, ये टाइमलाइन वाला मैंने गलत हुआ था कि इतना टाइम में को आ जाएगा, नहीं, ठीक है ना। एलईडी डिस्प्ले वॉल होगा within the court which will display the pending case and disposal of cases, ये सब दिखाएगा, मतलब कितना दिन में आपका केस सॉल्व करेंगे ये नहीं दिखाएगा। Defence minister Rajnath Singh ji inaugurate किया है Kalpana Chawla space science research centre Chandigarh में। उसके अलावा उत्तर प्रदेश ने बोला है कि भाई मैनपुरी सैनिक स्कूल है, उनका नाम हम जनरल बिपिन रावत जी के नाम पे रखेंगे। निरामाया स्कीम है जो कि आसाम गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ताकि पब्लिक डिजिटल हेल्थ टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव किया जा सके, इम्प्लीमेंट किया जा सके। H D F C bank को मिला है बेस्ट प्राइवेट बैंक का award at global private banking award. Shivangi Singh ji का नाम तो आपको पता ही होगा, ये पहली वुमेन पायलट बनी है जो राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट को Republic day parade, Republic Day parade पे चलाई। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एयर इंडिया का ऑनरशिप टाटा ग्रुप को दे दिया। फार्मर ऑफ डोडा डिस्ट्रिक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान देना, ये इसमें ज़्यादा चीज़ याद नहीं रखना। फार्मर ऑफ डोडा डिस्ट्रिक्ट जो जम्मू एंड कश्मीर के डोडा डिस्ट्रिक्ट से है, वो लेवेंडर को कल्टीवेट करने का प्रमोशन कर रहे हैं, इसको हम पर्पल रिवॉल्यूशन, तो सिंपल पूछेगा पर्पल रिवॉल्यूशन किसके लिए, लेवेंडर के लिए है। और कल्टीवेशन ऑफ लेवेंडर ये किस स्कीम के तहत, किस मिशन के तरफ प्रमोट किया जा रहा है, अरोमा मिशन। तो ये चार पांच चीज, aroma mission, purple revolution, lavender, Doda, Jammu and Kashmir. आपको पता है ना सिक्योरिटी लैप्स हुआ था इन पंजाब, प्राइम मिनिस्टर जी के सिक्योरिटी लैप्स, तो सुप्रीम कोर्ट ने इंदु मल्होत्रा जी के अध्यक्षता में कमेटी एस्टाब्लिश की गई है कि वो देखेंगे कि कैसे इंक्वायरी करेंगे इस पर। पहला ग्लोबल सूर्य नमस्कार प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया बाय मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा, याद रखिए। फॉर्मर गोवा के चीफ मिनिस्टर थे प्रताप सिंह राणे, इनको status of life long cabinet minister का स्टेटस मिला है। Life long cabinet minister state council of minister में, ठीक है ना, सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं, क्योंकि ये बहुत बार ये ग्यारह टाइम एमएलए रहे हैं, लार्जेस्ट सर्विंग एमएलए रहेंगे, बहुत बार बहुत कुछ बने हैं।
आ, मतलब चीफ मिनिस्टर रहे हैं लगातार छः बार, तो ये तो बने। Ninth edition of North East festival जो कि हेल्ड हुआ गुवाहाटी में, याद रखिएगा। इसका थीम याद रख लेना, connective people celebrating lives. Cirium एक कंपनी, एक इंस्टीट्यूशन है जो क्या बताती है, एविएशन के बारे में स्टैट बताती है। इसने क्या किया है, चेन्नई के एयरपोर्ट, भाई कोची नहीं, क्योंकि हर रैंकिंग में आप कोची को टॉप देखते हो, यहाँ पे कोची नहीं है। चेन्नई को आठवां स्थान मिला है on time efficiency on large international airport, ठीक है ना। मतलब एफिशिएंसी के मामले में, ऑन टाइम एफिशिएंसी के मामले में चेन्नई को आठवां। भाई तो टॉप कौन है? टॉप है Miami airport of United State. India का highest football stadium Leh Ladakh में बना है, ये बात याद रखें। कुमलांगी विलेज जो कि कोची में है, ये पहला सैनिटरी नैपकिन फ्री विलेज बना है अंडर अवलकाई इनिशिएटिव। एक इनिशिएटिव केरला ने चलाया था, अवलकाई इनिशिएटिव, उसके अंतर्गत ये सैनिटरी नैपकिन फ्री विलेज बना है। Minister of state for culture जो कि मीनाक्षी लेखी थी जी है, उन्होंने पिक्टोरियल कॉमिक बुक जिसका टाइटल था इंडियाज वुमेन अनसंग हीरो, इसको रिलीज किया है ताकि वो ट्रिब्यूट दे सके वुमेन्स फ्रीडम फाइटर को, ठीक है। उसके अलावा उत्तर प्रदेश ने बोला है कि हम चार विलेज को डिक्लेयर करेंगे एज रेवेन्यू विलेज। कहाँ पे चार डिस्ट्रिक्ट है, किस किस चार, सॉरी चार विलेज को, चार गांव को, किस डिस्ट्रिक्ट में, बहराइच विलेज में, नेपाल बॉर्डर के पास है। साउथ कोरिया की कंपनी है पॉस्को, पॉस्को, इन्होंने साइन किया है इंडियन कंपनी अडानी के साथ ताकि स्टील प्लांट सेटअप किया जा सके इन गुजरात। पहला पॉडकास्ट जिसका टाइटल है किस्सा खादी का, दिल्ली पुलिस ने, दिल्ली पुलिस ने किया है कि भाई किस्सा खाकी का, सॉरी खाकी का, दिल्ली पुलिस का ड्रेस होता है खाकी, तो वो जो काम करती है अवेयर लोगों में फैलाई कि भाई हम ऐसे काम करते हैं, हमारा ये काम होता है, तो किस्सा खाकी का बताएगी ये मैं, ठीक है। लास्ट न्यूज है National current affairs का, अहमदाबाद का सुंदरवन मिनी जू है, इसको लॉन्च किया है अडॉप्ट एन एनिमल इनिशिएटिव के थ्रू। इसका क्या मतलब है भाई, जू है उसमें अभी लॉकडाउन में पैसे नहीं है, पैंडेमिक है, उसमें पैसे नहीं लोग पास, मैं जाऊंगा मैं एक टाइगर को अडॉप्ट कर लूँगा, इसका मतलब क्या, उसको अपने घर ले आऊँ? नहीं नहीं नहीं, उस टाइगर का जो भी खर्च, खर्चा होगा वो मेरे जेब से जाएगा, बस इसका मतलब ये है, ठीक है। अहमदाबाद का सुंदरवन मिनी जू है। तो हमारा ये पूरा नेशनल वाला current affairs हो गया, ठीक है। चलिए अब आप ये मेरे नंबर पे मैसेज करना, आपको कोई भी डाउट हो, 9582062485, ठीक है। कोई भी कोर्स से रिलेटेड परचेज करना, कोर्स परचेज करना बहुत मिनिमम फी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक, डिस्क्रिप्शन में आपको पता चल जाएगा। चलिए thank you, thank you so much.